तो shejwanchutuny बनाने के लिए तो हमें ऑब्वियसली मिर्ची चाहिए, वो भी रेड वाली। तो ये थोड़ा मतलब तीखा वाला था तो मैंने इसका बीज निकाल लिया है और बीज निकालने में बहुत प्रॉब्लम होती है। और आफ्टर देन आपको बहुत सारा चाहिए लहसुन और थोड़ा सा अदरक, ठीक। और उसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे, एकदम पेस्ट बना लेंगे क्योंकि हमें एकदम फाइन पेस्ट चाहिए। और उसके बाद आपको एक पैन गरम करना है, उसमें आपको डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट। उसको खूब अच्छे से खूब अच्छे से पकाना है ताकि उसका कच्चा वाला जो फ्लेवर आता है ना वो एकदम ना आए, नहीं तो चटनी आपकी ना थोड़ा फीक मतलब अजीब सा लगता है। तो इस बात को आप अच्छे से ध्यान रखिए। पूरे एक मिनट तक आपको, एक से डेढ़ मिनट तक आपको पकाना है, मतलब ब्राउन नहीं करना है, बट आप मेक श्योर कर लें कि उसका सारा फ्लेवर सही आएगा, ठीक है। तो आप कर सकते हैं। उसके बाद आपको चाहिए मिर्चा। मिर्चा आप एकदम से बॉयल कर लो कुकर में, एक सीटी लगा लो। उसके बाद आप उसको लेके स्ट्रेन आउट करके मिक्सर में उसको पीस सकते हो। एकदम फाइन पेस्ट करके पीसना है। और पीसने के लिए एक टिप, आप उसके साथ थोड़ा सा गरम अगर है तो उसके साथ थोड़ा सा आप आइस क्यूब्स डाल लें, नहीं तो आपका मिक्सी बहुत गर्म हो जाएगा और <laughs> ख़राब होने के चांसेस है। तो और फिर इस पेस्ट का क्या करना है वो आगे देख लो। एकदम फाइन पेस्ट आपको करना है। उसके बाद इस पेस्ट को आप वही अदरक लहसुन का जो आपने उसको गरम किया था, एकदम बनाया हुआ था पेस्ट, उसमें डाल देना है। ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस उसको अच्छे से उसको डाल के इसको भी इतना पकाना है कि इसका भी जो कच्चा वाला फ्लेवर आता है ना वो हट जाए, बाकी सब रहे, ठीक है। तो मतलब ऑलमोस्ट इसको थोड़ा ज़्यादा ही पकाना पड़ेगा, तो इसको आप अच्छे से पकाइए और फिर आगे की रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। अगला स्टेप है हमारा कॉर्नफ्लोर का। मैंने ये मिक्सर का ही, मिक्सर को ही धुला था तो उसका ही पानी था, मैं वेस्ट नहीं करना चाहती थी। उसमें आप थोड़ा सा मतलब दो से तीन चम्मच आप कॉर्नफ्लोर डालो और उसको आप एकदम से अच्छे से मिक्स करके आप अपने इस पेस्ट में, shejwanchutuny में डाल दो, क्योंकि उसका जो टेक्सचर है ना, हमें एकदम मतलब थिक वाली चाहिए, ये नहीं कि कहीं मोटा कहीं पतला, एक इवन थिक टेक्सचर हमको चाहिए। तो इस वजह से हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे और ये अपना कमाल दिखाएगा फिर जाके।
ये देखो हमारी चटनी एकदम से पक गई है। इस पर देखो ऑयल इसका ना बाहर आने लगा है। तो अब ये एकदम राइट टाइम है इसमें कॉर्नफ्लोर का मिक्सर डालने का। तो आप इसमें अब अपना कॉर्नफ्लोर का मिक्सर डाल दो। और और डालते ही आपको इसका कलर थोड़ा सा फीका लगेगा, थोड़ा ऑरेंजिश कलर पे हो जाएगा ये, बट डोंट वरी, इसके बाद आप उसको एक मिनट भी अगर अच्छे से पकाते हो तो इसका कलर वापस एकदम प्योर ब्राइट रेड आ जाएगा। इसकी टेंशन आपको नहीं लेनी, ठीक है। आप इसमें कॉर्नफ्लोर आराम से डालो। इसके बाद इसमें डालो नमक, नमक तो चाहिए ही। तो आप नमक और चीनी भी डालना है, क्योंकि चीनी जो है वो टेस्ट को बैलेंस करेगा, ठीक है। तो आप इसमें नमक और चीनी डालो और खूब अच्छे से मिलाओ। नमक और चीनी का रेशियो रहेगा मतलब टू स्पून अगर आप नमक डालो तो वन स्पून आपको चीनी डालना है, मतलब हाफ़। तो अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो। मैंने एक चम्मच डेढ़ चम्मच मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा आधे चम्मच से कम मैंने चीनी डाला हुआ है, ठीक है। तो अब इसमें डाल देंगे हम टोमेटो केचप और थोड़ा सा सोया सॉस और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इस, अब इससे जो है ना हमारा टेस्ट काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होगा। इसके अलावा कलर आएगा सोया। उन दोनों को मिक्स करने के बाद आपको इसमें डालना है विनेगर। विनेगर से ये थोड़ा मतलब खट्टा सारा फ्लेवर देगा और काफ़ी बढ़िया टेस्ट आएगा। ये सारे चीज़ें आपको कंपलसरी डालने ही डालने हैं, इसमें कोई भी चीज़ आप स्किप नहीं कर सकते हो। इसके अलावा लास्ट मेन इंग्रेडिएंट आपको डालना है थोड़ा सा मतलब पाउडर्ड ब्लैक पेपर का, और वो एकदम जान लो टेस्ट को एकदम कमाल कर देगा। मतलब ये जो सीक्रेट होती है चाइनीज़ फूड में तो ब्लैक पेपर पाउडर एकदम कंपलसरी ही होता है, ठीक है। आफ्टर दैट आप इसको अच्छे से मिक्स करके अपना ढक के अच्छे से पकाओ और आप इसको देखो पकाना बहुत होता है। इसके अलावा इसमें देखो ऑयल इसका आप देख सकते हो, माय गॉड, और कैमरे में इतना अच्छा कलर कैप्चर नहीं हो पा रहा है, बट अगर आप जब बनाओगे ना तो आप इसका कलर देखोगे किसी भी आर्टिफिशियल कलर के बिना ये इतना सुंदर कलर है, मतलब आप पूछो मत। बहुत कैमरे में तो मतलब कुछ नहीं आ रहा है, मतलब एक दो परसेंट <laughs> ही आ रहा है, बट ये थोड़ा ऑयल की वजह से ना येलो येलो आ रहा है। मैंने इसमें सरसों का तेल डाला था। तो अब इसमें आप इसको, इसका टेक्सचर देखो, बन गया आपका shejwanchutuny. अब इसको रखो यार, स्टोर करके रखो। अब इसको आप किसी भी कांच के जार में या किसी भी आ, किसी भी कंटेनर में कंटेन करो और इसको फ्रिज में रखो। और इसकी एक्सपायरी डेट है मिनिमम आप समझ लो थ्री मंथ का। आप इसको रखो फ्रिज में और फ्रिज के अंदर ही रख के तीन मंथ तक आराम से खाओ, डोंट वरी, ये ठंडा भी उतना ही टेस्टी लगता है। चलो फिर बाय।